रक्षाबंधन में हम कई तरह की मिठाई बनाकर तैयार करते हैं, लेकिन आज हम परवल की, जिसकी हम सब्जी बनाकर तैयार करते हैं, उसकी एक यूनिक मिठाई बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए परवल की मिठाई बनाना शुरू। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ परवल की मिठाई की रेसिपी शेयर की जाए। मार्केट में बिल्कुल ताज़ी परवल आने लगी है। तो परवल की मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हमें परवल को छिलनी की सहायता से उसका ऊपर का छिलका निकाल देना है और परवल के जो आगे और पीछे का हिस्सा है उसे कट करके बाहर कर देना है। हमने सारी परवल का अच्छी तरीके से छिलका उतार दिया है। अब हमें परवल में चाकू की सहायता से परवल में कुछ इस तरीके से एक कट लगा देना है। इस तरह का कट हमें सारी परवल में लगाकर तैयार करना है। सारी परवल में कट लगाने के बाद परवल को हम उबलते हुए पानी में डाल देंगे। कट हमने इसलिए लगाया था जिससे ये अंदर तक बिल्कुल अच्छी तरीके से पक जाए। परवल जब उबल जाते हैं तो इनका जो नेचुरल कलर है वो बिल्कुल खो जाता है। तो उसके लिए हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई teaspoon बेकिंग सोडा। इसी उबलते पानी में ऐड करके अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे तो जो ये परवल का नेचुरल ग्रीन कलर है ये बिल्कुल बरकरार रहेगा लास्ट तक और हमारी सुंदर सी परवल की बर्फ़ी बनकर तैयार होगी। अब हम परवल को करीब चार से पाँच मिनट के लिए उबलते हुए पानी में अच्छी तरीके से पका लेंगे। करीब पाँच मिनट हो चुके हैं, जो परवल है वो अच्छी तरीके से उबल गए हैं। अब इसको एक चमचे की सहायता से पानी से बाहर निकाल लेंगे और एक ठंडे पानी के बाउल में सारे परवल को ट्रांसफ़र करेंगे, जिससे परवल का जो कुकिंग प्रोसेस है वो बंद हो जाए और परवल ओवर कुक ना हो। पानी से निकालने के बाद हमें परवल के बीज निकालने हैं, तो हमें इन्हें तब तक ठंडे पानी में रखना है जब तक कि इन्हें हम आसानी से हाथों से टच ना कर पाएँ। जो परवल है उसे हम आसानी से टच कर सकते हैं, इसका मतलब वो ठंडा हो चुका है। अब हम इसके अंदर का जो बीज है उसको निकालेंगे। आप इसको चम्मच या उंगली किसी भी चीज़ की सहायता से आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि परवल अंदर तक अच्छी तरीके से मुलायम हो चुका है। तो देखिए हमने सारे जो परवल है उनके बीज अच्छी तरीके से निकाल दिए हैं। अब हमने एक बड़ा बर्तन ले लिया है और उसमें डालेंगे आधा कप चीनी और आधा कप चीनी में आधा कप पानी ऐड करके हम मीडियम फ्लेम पे चीनी को पिघलाएंगे और चिपचिपी चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। जैसे ही चीनी पिघल जाएगी हम इसमें डालेंगे इलायची का हरा भाग। हरा भाग डालने से चाशनी में एक अच्छी सी महक आ जाएगी। अब हम गैस को करेंगे लो फ्लेम पे और अपने परवल जो हमने उबाल कर तैयार किए हैं उनको इस चाशनी में डालकर करीब तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे चाशनी परवल के अंदर तक अच्छी तरह से चली जाए और परवल एकदम अच्छी तरीके से स्वाद से भरपूर हो जाए। करीब तीन से चार मिनट हो गए हैं परवल को चाशनी में पकते हुए। अब हम इन्हें चाशनी से बाहर निकाल लेंगे। परवल को चाशनी से हमने बाहर कर लिया है। अब हम इसे छोड़ देंगे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए और चलेंगे आगे के प्रोसेस में। अब हमने लिया है एक बाउल, उसमें ले लिया है करीब 1 कप खोया और ये खोया जो है बिल्कुल मुलायम है। अगर आपका खोया मुलायम ना हो तो आप उसमें वो जो गर्म चाशनी बची हुई है उसको डालकर खोए को मुलायम कर सकते हैं। अब इस 1 कप खोया या मावा में हम ऐड करेंगे करीब एक चौथाई कप बूरा, या आप पिसी चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में आधा teaspoon इलायची पाउडर और लास्ट में बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को एक दूसरे के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
सारी चीज़ों को एक साथ हमने बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। जो परवल है बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडे हो गए हैं, हम उनको हाथों से अच्छी तरीके से टच कर सकते हैं। अब हमें परवल के अंदर अपनी खोए वाली स्टफिंग भरनी है जो हमने अभी बनाकर तैयार की है। उसको अच्छी तरीके से फिल कर लेंगे पूरे परवल के अंदर। इस रक्षाबंधन आप ये परवल की मिठाई ज़रूर बनाइएगा क्योंकि मार्केट में बहुत ही अच्छी और ताज़ी परवल आ रही है। तो ये परवल की मिठाई बिल्कुल भी बनाना मत भूलिएगा। ये मिठाई बनाने में बहुत आसान और खाने में बहुत स्वादिष्ट है। वीडियो पसंद हो तो वीडियो को लाइक और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, हमारे बहुत ही आसान, बिल्कुल ताज़े परवल की, बिल्कुल टेम्पटिंग और अमेजिंग parwal mithai बनकर तैयार हो चुकी है। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस रक्षाबंधन आपको यहाँ पे ऐसी इंटरेस्टिंग और स्वादिष्ट मिठाइयों का वीडियो जरूर।